मार्केट में काफ़ी नए नए तरह के ड्रिंक्स आते रहते हैं, लेकिन एक ऐसी ड्रिंक जो हमेशा से ही हम सभी की फेवरेट रही है ना, वो है ये Lassi. आज मैं आप सभी के साथ बिल्कुल गाढ़ी, क्रीमी और मलाईदार lassi ki recipe शेयर करने वाली हूँ, जिसे हम किसी भी ग्राइंडर जार में नहीं बनाने वाले हैं, थोड़ा सा देसी तरीके से बनाएंगे। तो चलो देर किस बात की ये रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है दही। ये ना मैंने बिल्कुल फ्रेश दही लिया है। आप कोशिश करना कि आप Lassi के लिए बिल्कुल फ्रेश दही का इस्तेमाल करो, इससे ये बढ़िया बनती है। वरना अगर पुरानी दही होती है ना तो उससे थोड़ा सा खटास आ जाता है। हालांकि अगर आपको खट्टी Lassi पसंद है फिर तो आप ले सकते हो, बट अगर आपको खट्टी Lassi नहीं पसंद है तो आप कोशिश करना कि आप बिल्कुल फ्रेश दही का इस्तेमाल करो। तो सबसे पहले मैंने एक बर्तन लिया और उसमें मैंने दही डाल दिया। अब मीठी Lassi है तो मिठास ज़रूरी है, तो इसमें मैंने ऐड किया है ये चीनी का पाउडर। अब मैंने चीनी का पाउडर लिया, आप नॉर्मल चीनी भी ऐड कर सकते हो। एक्चुअली चीनी का पाउडर डालने से ना मिक्स काफ़ी जल्दी हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब जो मिठास है वो भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऊपर नीचे कर सकते हो, या फिर ये डिपेंड करता है कि आपकी दही की खटास कितनी है, तो उस अकॉर्डिंग आप इसमें चीनी ऐड कर दें। साथ ही मैंने कुछ आइस क्यूब्स ऐड किए हैं और अब हमें कुछ ग्राइंड ब्लेंड वगैरह कुछ नहीं करना है। सिंपली ना मैंने ये महनी लिया हुआ है और इससे इसे महेंगे, तकरीबन तीन चार मिनट में ये बनकर तैयार हो जाता है। इससे जो टेस्ट आता है ना Lassi में, और मतलब अगर आप नॉर्मली ग्राइंडर जार में बनाओगे ना तो उसमें क्या होता है कि वो पूरा स्मूथ कर देता है, बट इस तरीके से जो मलाई जो रहती है ना थोड़ी थोड़ी सी हमारी दही में, तो वो इसमें पूरी तरीके से मैश नहीं होता है। तो जब हम पीते हैं ना उसमें वो जो बाइट आती है ना, आहा, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगती है। तो बस तीन से चार मिनट में ये हमारा Lassi जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। ये देखो चम्मच में भी आपको दिख रहा होगा किस तरीके से ये दाने दाने जैसे दिख रहे हैं। जब आप ये पियोगे ना आपको बहुत मज़ा आएगा। तो अब इस टाइम पर बिल्कुल भी वेट नहीं हो रहा है, तो फटाफट से हम अपने ग्लासेस लाएंगे और इसमें हम अपनी Lassi को सर्व कर लेंगे। आप चाहो तो थोड़े से आइस क्यूब्स ऐड कर सकते हो। अच्छा, आप इसमें अगर चाहो ना तो इलायची का पाउडर ऐड कर देना, वो भी बहुत अच्छा लगता है, बट आज मैंने इसमें नहीं ऐड किया है। ये हमारी Lassi बनकर तैयार है। इसमें आप देख सकते हो ऊपर से ना ये झाग झाग जैसा दिख रहा है, ये दिखा रहा है कि कितना बढ़िया हमारा Lassi बनकर तैयार हुआ है। बिल्कुल गाढ़ा है, क्रीमी है, बहुत टेस्टी लगता है। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें। मैं जा रही हूँ अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करने, आप भी बनाओ, एंजॉय करो। रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को देखने के लिए दिल से thank you. Radhe Radhe.